हालो और विल्कम फ्रेंट्स मैंने में सुरज कुमार्टिवारी और वाचिंग कंप्यूटर एंड एक्सल सॉलुशन चैनल फ्रेंट्स आज हम बात करेंगे कि हम MS Word के फाइल पर पासवर्ड लगा सकते हैं MS Excel के फी फाइल पर पासवर्ड लगा सकते हैं यहां सारी हमारी जो MS Excel की फाइले हैं वो सेव हैं आप देख सकते हैं यहां पर अब इनमें से कोई एक फाइल मैं चूज कर लेता हूं जैसे यहीं मैं चूज कर लेता हूं और इसको ओपन जो दिया हुआ है न यहां पर आपको एरो पर क्लिक करना है यह आप एरो ध्यान से द जाना है यहां पर आना है database tool उपर ठीक है यह database tool आपको दिखाई पढ़ रहा होगा और आपको क्लिक करना है encrypt with password यह encrypt with password देख लेजिए इस पर क्लिक करिए अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो वो file open नहीं होगी आप से कहेगा कि यह file already open है तो आपको ऐसे ही एकदम खोलना ह ठीक है अब यहां मैं कोई password डाल देता हूं ठीक है और इस password को यहां repeat कर देता हूं ओके अब इसको ok कर देता हूं और इसको मैं यहां से save कर देता हूं अब हम इसको open करेंगे ठीक है यह file का नाम जो है इसी नाम से है और इसको मैं close करता हूं यहां से और फिर हम दुबारा स access को open करेंगे access open हो चुका है office बटन पर click किया हमने open पर click कर दिया और जो हमारी file थी उसको open करते हैं यही है हमारी file अब इसको double click करके मैं open करता हूँ तो यहां देखिए यह password मांग रहा है तो i hope की यह बात आपको समझ में आ रही होगी कि किस प्रकार से हम password लगा सकते हैं अब देखिए यहां पर मैं password डालता हूँ ठीक है और okay प्रेस करता हूँ तो जैसे ही प्रेस करूंगा यह खुल जाएगा अब यह देख सकते हैं आप यह पूरा data open हो चुका है तो i hope के वीडियो समझ में आई होगी और वीडियो समझ में आई हो तो आप इसको share करें like करें हमारे channel को subscribe करें thank you for watching this video